नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय मित्रों और साथियों, हम अपने जीवन से प्रेम तभी कर सकते हैं जब हम अपनी श्वासों से प्रेम करना आ जाए। जब तक हम अपनी श्वासों से प्रेम करना नहीं जान लेते तब तक हम अपने जीवन से प्रेम नहीं कर सकते। और जिसने ये समझ लिया, जिसने ये जान लिया, उसका कायाकल्प होना निश्चित है। और जिसने ये जान लिया उसने जीवन का असली मूल्य समझ लिया और उसमें परमात्मा से मिलने की लगन लग जाएगी कि सांसें ही सार है उस परमात्मा का नमूना है। मेरा छोटा सा निवेदन, मेरे आराध्य शनिदेव 29 अप्रैल रात में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश कर रहे हैं। 30 साल के बाद अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश, और जिस तरह की ग्रह योगायोग है, इतने सुंदर महासंयोग में 30 अप्रैल 2022 शनि अमावस्या महोत्सव, श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। दिल्ली और एनसीआर के सभी शनि भक्तों से मेरा निवेदन, शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी अद्भुत तपोभूमि है मेरी। खाली दर्शन करने से शनिदेव की कृपा का प्रसाद प्राप्त होगा और जीवन खुशियों से भर जाएगा। प्रिय दर्शकों, मित्रों और साथियों, बात करते हैं 19 मार्च 2022 के राशिफल और पंचांग की। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। चैत्र कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा, विक्रम संवत 2078 चैत्र मास की छह प्रविष्टि, सक्षम 1943 फाल्गुन 28, तदनुसार शनिवार 19 मार्च 2022। सूर्यकालीन तिथि प्रतिपदा, तिथि का समाप्ति काल सुबह ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट, अगली तिथि द्वितीया। सूर्यकालीन योग वृद्धि योग, योग का समाप्ति काल शाम नौ बजकर एक मिनट पर, अगला योग ध्रुव है। सूर्यकालीन करण कौलव करण, करण का समाप्ति काल दिन में ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट, अगला करण तैतिल रहेगा। सूर्यकालीन नक्षत्र हस्त नक्षत्र है और हस्त नक्षत्र के स्वामी चंद्रमा और नक्षत्र का जो समाप्ति काल है रात्रि ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट। अगला नक्षत्र चित्रा होगा, नक्षत्र स्वामी मंगल है। आज चंद्रमा स्वयं अपने नक्षत्र में संचरण करेगा। चंद्रमा कन्या राशि में। आज के जो ग्रह योगायोग है, प्रातःकालीन लगन मीन लगन, लगन में सूर्य, चंद्रमा कन्या राशि, मंगल शुक्र शनि मकर राशि, बुध और बृहस्पति कुंभ राशि, राहु वृषभ राशि और केतु वृश्चिक राशि, यह है ग्रहों का संचरण। और इन्हीं ग्रह योगायोगों के आधार पर 19 मार्च 2022 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर पांच मिनट से लेकर बारह बजकर तिरपन मिनट, अवधि लगभग 48 मिनट है। आज इन 48 मिनट में आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने का सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक आपको लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करिएगा। यह अभिजीत मुहूर्त देवताओं की बहुत प्रिय है। आज का शुभ का चौघड़िया सुबह सात बजकर सत्तावन मिनट से लेकर नौ बजकर अट्ठाईस मिनट, लाभ का चौघड़िया दोपहर दो बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक, अमृत का चौघड़िया दोपहर तीन बजकर तीस मिनट से लेकर शाम पांच बजकर एक मिनट तक रहे। आज का राहु काल प्रातः नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक, और राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी मर्जी आप। बात करते हैं यात्रा की। दक्षिण दिशा की यात्रा शुभ मानी गई है, लेकिन आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व साबुत अदरक चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। मित्रों साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है। आप किसी भी दिशा में यात्रा करिए, लेकिन यात्रा पे जाने से पूर्व सात कदम दक्षिण दिशा की ओर जाए। पितृदेवता, कुल देवता का श्रद्धापूर्वक ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लेके यात्रा पे निकल जाएगा। यात्रा में सफलता जरूर मिलेगी। नमन है। आज आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव की श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 19 मार्च आपका जन्मदिन, तो आपका मूलांक एक होगा। एक और नौ को जोड़ेंगे दस आएंगे और दस और शून्य एक ही रहेंगे, मतलब एक और शून्य को जोड़ेंगे तो एक रहेगा। तो आपका मूलांक एक और आपके जीवन में अंक एक का कहीं ना कहीं विशेष प्रभाव देखने को मिलेगा। मूलांक एक का जो स्वामी ग्रह वो सूर्य है, और सूर्य आत्मा का कारक है। सूर्य ऊर्जा है, जीवन है। तो आप अपने जीवन में सूर्य के इस प्रभाव के कारण बहुत ऊपर तक तरक्की करेंगे और अपनी तरक्की से जीवन में नए आयाम स्थापित करेंगे। आपका स्वभाव परिवर्तनशील है, आपको जीवन में नित नए परिवर्तन अच्छे लगते हैं। आप एक नेतृत्व प्रधान व्यक्ति हैं और प्राकृतिक रूप से आप नेतृत्व करने की क्षमता से परिपूर्ण है। आपके अंदर जीवन को लेकर नई संभावनाएं हैं। आपके अंदर एक उच्च स्तरीय जीवन शक्ति का प्रभाव स्वाभाविक रूप से हमेशा बना रहता है। आध्यात्मिक क्षेत्र में आप बहुत प्रगति करते हैं। आप एक रचनात्मक व्यक्ति हैं। अपनी इच्छा शक्ति से अपनी इच्छा शक्ति से मुश्किल से मुश्किल काम को आप कर सकते हैं। और इस तथ्य का आप पर एक अच्छा उदाहरण साबित होता है कि मनुष्य जब अपनी इच्छा शक्ति को बढ़ा लेता है तो कोई भी काम करे तो आप में ये गुण है। ये था आपके बारे में कुछ जानकारी। gurumantra with daati maharaj पर आज का उपाय एक वीडियो है, उसमें आपके बारे में आज के लिए अद्भुत उपाय, उसे जरूर देखें।
अब मैं सूत्रों की चर्चा करूंगा। मैं केतु पे हूं इस समय। यदि जातक की जन्म कुंडली में केतु अष्टम भाव में विराजमान है तो अकस्मात धन की प्राप्ति का योग बनता है। मेष लगन की कुंडली, अष्टम भाव में केतु, अवश्य आपको अकस्मात धन प्राप्त होगा। लेकिन यदि केतु कुंडली का कारक ग्रह हो और मंगल भी कारक ग्रह हो तो लाभ अधिक मिलता है। और लगन की मंगल से मित्रता हो तो सफलता मिलनी ही मिलनी, धन को लेकर न माना रहे। ये आज का सूत्र था। अब चलिए अब राशिफल की बात करते हैं। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि, आपके नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए भी है। सबसे पहले मेष राशि, छठे भाव में चंद्रमा सोम के नक्षत्रों में संचरण करा। समय शुभ है, लाभदायक है, सफलता से भरा हुआ है। कामकाज, कारोबार, कैरियर, आर्थिक परिस्थिति जो चिंताएं थी उसमें कमी आई, धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। स्वयं के निर्णय से विशेष सफलता हासिल करेंगे और कार्यक्षेत्र में आपका प्रभाव बढ़ेगा, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। जिस तरह के घर योगायोग है, आप विद्यार्थी हैं, युवा है, कलाकार है, खिलाड़ी हैं, समय आपके लिए साहस और पराक्रम में वृद्धि का है। आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, मनोबल अच्छा रहेगा। परीक्षा और प्रतियोगिता के परिणाम भी आपके लिए ठीक रहेंगे। क्या करें, जो अपने साथी हैं उनके साथ मधुर व्यवहार करें। क्या ना करें, किसी से के साथ झूठे वादे ना करें। शुभ अंक चार है, शुभ रंग सफेद है। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत रहा है। आज मेष राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक हनुमान जी का पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प अक्षत अर्पित करें। पांच पाठ या एक पाठ या तीन पाठ, जो आपकी श्रद्धा है बजरंग बाण के जरूर करें, कष्ट और परेशानी छुटकारा मिलेगा। और बात करते हैं वृषभ राशि की, पंचम भाव में चंद्रमा और चंद्रमा सोम के नक्षत्र में है। समय ठीक है, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, कारोबार में अनुकूलता आएगी, जॉब संबंधी परेशानियों में राहत मिलेगी और लेन देन के मसलों के साथ साथ आर्थिक पक्ष भी सुदृढ़ होगा, लेकिन धन का खर्चा है। कार्यक्षेत्र में विशेष परिश्रम की आवश्यकता भी है। परिवार का सहयोग मन को संतुष्ट करेगा, लेकिन आपको परिवार के साथ खड़ा होना बहुत जरूरी है। आज अतिथि सत्कार का मौका मिलेगा, जहां अपनत्व मिलेगा, प्यार मिलेगा और पारिवारिक वातावरण खुशियों से भरा रहेगा। आप विद्यार्थी हैं, युवा हैं, कलाकार हैं, खिलाड़ी हैं, अपने लक्ष्य के प्रति यदि आप सजग है तो परिणाम आपके पक्ष में जरूर होंगे। लक्ष्य के प्रति सजग होना बहुत जरूरी। विद्यार्थियों के लिए मनो मनपसंद स्कूल कॉलेज की प्राप्ति का प्रबल योग है। पढ़ाई में सफलता है। क्या करें, वाणी की अनुकूलता बना के रखें। क्या ना करें, अनावश्यक वार्तालाप ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। आज वृषभ राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक भगवान शिव की आराधना करेगा। एक पाठ, दो पाठ, सात पाठ, जो आपकी श्रद्धा है, शिव महिमन स्त्रोत का पाठ करना बड़ा अद्भुत वृषभ राशि वालों के लिए रहेगा। नमनन बात करते हैं मिथुन राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रमा और चौथे भाव में चंद्रमा सोम के नक्षत्र में संचरण करना, नक्षत्र गणनाओं के आधार पर सितारों की चाल प्रतिकूल है। मन में आलस रहेगा, अवसाद रहेगा, निष्क्रियता का भाव रहेंगे। अवसाद, आलस और निष्क्रियता की वजह से कामकाज में अनावश्यक परेशानियों का संकेत नजर आ रहा है। थोड़ा सा एक्टिव रहना पड़ेगा।
आज महत्वपूर्ण कार्य में व्यवधान पड़ने की संभावना नजर आ रही है, लापरवाही नहीं करेगी। अपनों का साथ नहीं मिलेगा, मानसिक और शारीरिक कष्ट है और धन हानि की संभावना है। माता से रिश्ते आज प्रतिकूल न हो, इस पर काम करना होगा। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा, कैरियर, खेल और कला के क्षेत्र में अनावश्यक परेशानियों का संकेत नजर आ रहा है। व्यर्थ रात्रि भ्रमण नहीं करें, अनैतिक कार्यों से अपने आप को बचा के रखना बहुत जरूरी। क्या करें? कोई भी कार्य पारिवारिक रजामंदी से करिए। क्या ना करें, यदि पार्टनरशिप है तो पार्टनरशिप में मनमुटाव ना हो, ये प्रयास आप जरूर करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा। भाग्य केवल आपके पक्ष में 35% ही लाभ का संकेत दे रहा है। मिथुन राशि वालों, समय अनुकूल नहीं है, लापरवाही नहीं करें। आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत गणपति का पूजन के उपरांत गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ करना बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं कर्क राशि, तीसरे भाव में चंद्रमा और तीसरे भाव में चंद्रमा स्वयं के नक्षत्र में संचरण कर रहा है। पूरे दिन ग्रहगोचर अनुकूल लाभदायक सफलता से भरा हुआ, स्वयं के प्रयास कार्यों में सफलता। आज मन अनुकूल कार्य बनने से पारिवारिक वातावरण खुशियों से भरा रहेगा। भाई बंधुओं के सहयोग से आंतरिक समस्या का समाधान मिलेगा। कामकाज, कारोबार और जॉब में उन्नति का अवसर मिलेगा। मान सम्मान और यश में वृद्धि होगी। आप विद्यार्थी हैं, कलाकार हैं, खिलाड़ी हैं, शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में किए गए प्रयास मेहनत रंग लाएगी। आज कलाकार और खिलाड़ियों खिलाड़ियों की उम्मीदों और आशाओं को नए पंख लगेंगे। विद्यार्थियों के परीक्षा परिणाम भी अनुकूल रहेंगे। क्या करें? अपनों की स्वेच्छा को ध्यान में रखकर कदम आगे बढ़ाइएगा। क्या ना करें? किसी को उधार धन आज ना दें। शुभ अंक दो, शुभ रंग सुनहरा। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। कर्क राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान शिव का पूजन करिएगा और यूट्यूब पे मिल जाएगा, गूगल पे मिल जाएगा, या आप लोगों के पास में लिंगाष्टम है, भगवान शिव का लिंगाष्टम स्त्रोत का पाठ करना बड़ा शुभ रहेगा। नमनन बात करते हैं सिंह राशि की, दूसरे भाव में चंद्रमा और दूसरे भाव में चंद्रमा स्वयं के नक्षत्र में संचरण कर रहा है। आज दैनिक दिनचर्या सुव्यवस्थित रहने की वजह से चारों ओर खुशियों का संकेत नजर आ रहा है। परिवार साथ खड़ा होगा, सरकार का साथ मिलेगा। आज उच्च उच्च प्रशासनिक अफसर है या राजनेता है तो आपसी तालमेल अच्छा रहने की वजह से आर्थिक पक्ष सुदृढ़ रहेगा, पारिवारिक जिम्मेदारियां ठीक रहेगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे और धन की प्राप्ति भी होगी। लेकिन थोड़ी सी एक बात पर ध्यान देना बहुत जरूरी है और वो है कि संतान के पक्ष में या संतान को लेकर लापरवाही नहीं बरते तो अच्छा रहेगा। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, कलाकार हैं, खिलाड़ी हैं, समय पूर्णता लाभ और सफलता का संकेत दे रहा है। लेकिन सफलता के लिए जो आपसे अपन बड़े लोग हैं उनकी बातों पर थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में कोई बाधा है तो उसका निवारण होगा। क्या करें? धैर्य और परिश्रम से कार्य करें। क्या ना करें? बेवजह प्रतिद्वंदियों से उलझने का प्रयास ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग ऑरेंज, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। आज सिंह राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सूर्य उदय से एक समय जब सूर्य निकल रहा हो तो आदित्य हृदय स्रोत का पाठ श्रद्धा अनुसार पांच, सात या तीन जरूर करें। नमन बात करते हैं कन्या राशि की। लगन भाव में चंद्रमा और लगन भाव में चंद्रमा स्वयं अपने नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय शुभ है, भाग्य आपकी पक्ष में आज करवट लेगा। जिस तरह से आप काम कर रहे हैं, जो कार्यशैली है आपकी, योजनाबद्ध तरीके से जो मेहनत और परिश्रम है, उसे आपको धनार्जन का अवसर प्राप्त, कारोबार में सफलता मिली, कामकाज को लेकर उत्साह बना रहेगा और मनो आवश्यकताओं के साथ साथ आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा और रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। स्वास्थ्य अनुकूल रहेगा, कार्यक्षमता में वृद्धि होगी। आज मान सम्मान यश के साथ साथ भेंट और उपहार की प्राप्ति का संकेत भी नजर आ रहा है। आप विद्यार्थी, युवा और कलाकार और खिलाड़ी हैं तो समय अनुकूल और लाभदायक परिस्थितियों का संकेत दे रहे। किसी भी तरह की कोई प्रतियोगी परीक्षा है, परिणाम आपके पक्ष में होंगे। खेल के मैदान में आपको सफलता मिलेगी और फिल्म इंडस्ट्री में, विज्ञापन में, कला के क्षेत्र में लाभ अच्छा मिलेगा। क्या करें, जो लोग आपके साथ काम कर रहे हैं उनके साथ व्यवहार में संतुलन होना चाहिए। क्या ना करें, झूठ और धोखे से कोई कार्य ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। आज कन्या राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक गणेश जी का जो गणेश चालीसा है उसके तीन पाठ जरूर करें, आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नंबर नाइन बात करते हैं तुला राशि की। बारहवें भाव में चंद्रमा और बारहवें भाव में चंद्रमा सोम के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। ग्रह गोचर की प्रतिकूलता सावधानी का संकेत दे रही। आज आपको सावधान रहना पड़ेगा, निर्णय क्षमता बड़ी दृढ़ रखनी पड़ेगी, अपनों की बात को सुनना होगा, जीवन साथी के साथ किसी तरह की तलखी नहीं हो, इस पे काम करना होगा, क्योंकि आज मानसिक बेचैनी है। कार्य विशेष में सफलता के लिए आज कड़ी मेहनत और कठिन परिश्रम भी है, बहुत जरूरी। आज कानूनी मुद्दों में न उलझे तो बेहतर होगा। भाई बंधु और मित्रों का सहयोग नहीं मिल पाएगा, अनावश्यक खर्चा है। आज किसी भी हालत में निवेश कारोबार में न करें तो आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। समय सावधानी का डरा नहीं रहा हूं भाई, प्रिवेंशन बेटर देन केयर। आप विद्यार्थी, कलाकार, खिलाड़ी, युवा है तो आज माता पिता और बुजुर्गों की आज्ञा की अवहेलना नहीं करें, नुकसान उठाना पड़ सकता है। छोटी छोटी चीजों को लेकर क्रोध करना आज आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। सहज और भाव से और प्रेम से काम करेंगे तो अच्छा रहेगा। क्या करें, अपनी वार्ता को गुप्त रखें। क्या ना करें, किसी दूसरे के काले में दखलंदाजी ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग बैंगनी, भाग्य केवल आपके पक्ष में पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। तुला राशि वालों, प्रातःकाल नित्यकर्म स्नान उपरांत भगवान शिव की आराधना बड़ी शुभ रहेगी, या माँ भगवती की आराधना करिएगा। माई के सामने श्रद्धा भाव से दुर्गा चालीसा के पांच पाठ, तीन पाठ, एक पाठ भाव से करेंगे, भला हो जाएगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि की। ग्यारहवें भाव में चंद्रमा और ग्यारहवें भाव में चंद्रमा सोम के नक्षत्रों में संचरण कराए। ग्रहगोचर शुभ है।
परिश्रम द्वारा किए गए कार्यों के शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। मान सम्मान यश में वृद्धि होगी, वर्चस्व में वृद्धि होगी, उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। जो आप काम कर रहे हैं, जो व्यवसाय आप कर रहे हैं, उसमें सफलता में चार चांद लगे। परिवार की एकता और खुशी का वातावरण कार्य में सफलता दिलाएगा। कारोबार में सफलता मिलेगी, रोड ऋण से छुटकारा मिलेगा। आप विद्यार्थी है तो उच्च शिक्षा के क्षेत्र में विशेष सफलता का योग नजर आ रहा है। तकनीकी, विज्ञान, मैनेजमेंट के क्षेत्र में आप रिसर्च कर रहे हैं तो ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा। क्या करें, जो कार्य अवरुद्ध है उन्हें संपन्न कराने के लिए थोड़ा सा प्रयास करें। क्या ना करें, गैर कानूनी ढंग से कोई कार्य ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग मैरून, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। वृश्चिक राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक श्रद्धापूर्वक आप हनुमान चालीसा के तीन पाठ, पांच पाठ या सात पाठ जरूर करें। नमनन बात करते हैं धनुराशि की। दसम भाव में चंद्रमा और दसम भाव में चंद्रमा सोम के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। ग्रह गोचर की शुभता से रुके हुए कार्य बनेंगे। राजनीति और समाज में पद और प्रतिष्ठा बढ़ेगी। कामकाज, कारोबार, नौकरी में अनुकूलता आएगी। जॉब संबंधी मसले हल, हल होंगे और नई जॉब की कोई खोज है तो आपकी खोज आज पूरी हो सकती है। आयात और निर्यात के क्रम में आप सफल होंगे। जमीन, जायदाद, भूमि, वाहन लेने का योग बनेगा। विद्यार्थियों के लिए उच्च शिक्षा, कैरियर के हिसाब से आज अच्छा संकेत नक्षत्र गणना दे रही। कोई परीक्षा, कोई प्रतियोगिता, इस सब में आपका चयन हो सकता है और समय अच्छा संकेत दे रहा है। क्या करें, बहुत जरूरी इच्छाओं को बढ़ाना उतना ही जितना आप पूरा कर सकते, क्योंकि इच्छाओं का घड़ा कभी भरता नहीं है साथ। तो इच्छाओं पे अंकुश भी रखें और इच्छाओं पर थोड़ा सा ध्यान भी रखें। क्या ना करें, किसी से कटु वचन न बोले। शुभ अंक सात, शुभ रंग भूरा, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है धनराशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक नारायण कवच का पाठ करना बड़ा शुभ और बड़ा ही अनुकूल रहेगा। नमन बात करते हैं मकर राशि, नवम भाव में चंद्रमा और नवम भाव में चंद्रमा सोम के नक्षत्र में संचरण कर रहा है। समय लाभ और सफलता का संकेत है। आज मन में शांति रहेगी, सकारात्मक सोच रहेगी, संत सानिध्य का अवसर मिलेगा, सत्संग का लाभ मिलेगा। राजनीति और प्रशासनिक सेवाओं में कार्यरत लोगों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। कारोबारी प्रश्न में पहले से सुधार होगा। धैर्य और संयम से जो आप काम करें उसे रुकावटें और परेशानी स्वतः ही दूर हो जाएगी। धार्मिक यात्राओं का योग है, आर्थिक पक्ष सुधर है और अपनों का साथ ठीक है। आप विद्यार्थी, युवा और कलाकार हैं तो आज देश विदेश से कैरियर और कारोबार संबंधी रिश्ते अच्छे बनेंगे, शिक्षा में पूर्ण सफलता मिलेगी। लेकिन विद्यार्थी और युवाओं से एक निवेदन है कि नैतिकता का दामन पकड़ कर रखना बहुत जरूरी है। क्या करें, धैर्य और संयम से काम करें। क्या ना करें, दिए हुए वचनों से ना मुकरें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग भूरा, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है मकर राशि वालों। दशरथ कर शनि स्त्रोत, नमः कृष्णाय नीलाय शीतकंठाय नमो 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 कालग्नि रूपाय कृतंचाय। हे श्याम वर्ण वाले, हे नीलकंठ वाले, स्वीकारो नमन भरे, स्वीकारो भजन मेरे। W W dot Shanidham dot in, Shanidham dot O R G.
शनिधाम की जो वेबसाइट है उस पर आपको ये सब कुछ मिल जाएगा। नंबर नाइन बात करते हैं कुंभ राशि की। अष्टम भाव में चंद्रमा और अष्टम भाव में चंद्रमा सोम के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना, सितारों की चाल आज आपके पक्ष में नहीं है, परेशानी का संकेत दे रही। कार्य क्षेत्र में कोई अप्रिय स्थिति का सामना करना पड़ सकता है। अत्यधिक अहंकार और निष्ठुरता कष्टप्रद साबित हो सकती है। दुर्घटना की संभावना है, इसलिए नशा करके वाहन नहीं चलाए और लंबी दूरी की यात्रा स्वयं वाहन चलाकर नहीं करेंगे तो अच्छा रहेगा। धन का अपव्यय है, कार्य परिवर्तन नहीं करें और सरकारी संस्थाओं के साथ समझौतावादी नीति से आगे बढ़ेंगे तो अच्छा रहेगा। शारीरिक और मानसिक तनाव आज दिन भर है। डरा नहीं रहा साथियों, समझा रहा हूं, संकेत दे रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। आप विद्यार्थी, युवा, कलाकार, खिलाड़ी हैं, आज अनैतिक कार्य से दूर रहना बहुत जरूरी है, अन्यथा मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। क्या करें? अपनी साथियों की बात पर ध्यान दें, अमल में लाएं, तब आगे बढ़े। जो आपके अपने हितैषी उनकी बातों पर ध्यान देना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, बहुत जरूरी है, अपनों को इग्नोर ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में केवल चालीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। आज कुंभ राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धा भाव से शनि चालीसा के पांच भाव, तीन पाठ, एक पाठ शनि चालीसा श्रद्धापूर्वक करना, भाव से करना, लाभ जरूर मिलेगा। नंबर नाइन बात करते हैं मीन राशि की। सप्तम भाव में चंद्रमा और सप्तम भाव में चंद्रमा शम के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। सितारों की चाल लाभ और सफलता से भरी हुई। सामाजिक उत्तरदायित्व में वृद्धि होगी और उसे आप पूरा करें। संतान संबंधी चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। साहस और आत्मबल से कार्य क्षेत्र में नई ऊर्जा का संचार होगा। मनोज कार्य में सफलता मिलेगी। छोटी मोटी यात्राएं बड़ी लाभकारी रहेगी और दिन मंगलमय रहेगा और सफलता भी मिलेगी। विद्यार्थियों और युवाओं और कलाकारों और खिलाड़ियों के लिए आज का दिन मंगलमय संकेत दे रहा है। शिक्षा के क्षेत्र में प्रयास सफलता देंगे। नौकरी में आप मेहनत करें उसमें लाभ मिलेगा और खेल के मैदान और कला के क्षेत्र में भी अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। क्या करें? स्वजनों की प्रसन्नता का ध्यान रखें, जो आपके अपने हैं उनकी खुशी के लिए कभी-कभी कुछ करना जरूरी होता है। क्या ना करें, अपने कार्य के लिए दूसरों पर निर्भर ना रहे। शुभ अंक चार, शुभ रंग पीला, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। आज मीन राशि वालों प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक भगवान श्री हरि विष्णु का ध्यान करते हुए आज श्री सूक्त का पाठ करें या पुरुष सूक्त का पाठ सुने, बहुत शुभ और बहुत अनुकूल रहेगा। नमो नारायण। ये था बारह बारह राशियों का राशिफल जो ग्रह नक्षत्रों पर आधारित था। पुनः मेरा निवेदन, ये मेरे विचार थे, न मैंने कभी लादा न मैंने कभी विवाद किया। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आपका रहेगा, मानो न मानो आपकी मर्जी। अब मैं आपके उन सवालों को जवाब दूंगा जो आप मेरी वीडियो पर कमेंट करें। बहुत से मित्रों ने कहा साहब परिवार में मेरा बच्चों का स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, कैरियर में उठा पटक, कारोबार में उठा पटक, तो स्वास्थ्य कैरियर कारोबार को लेकर हमेशा दुखी रहते, क्या उपाय करें? देखो भाई, मेरी आराध्य शनिदेव है, उनका कहना है कि माता पिता का अपमान नहीं करें, नारी का अपमान नहीं करें, राष्ट्र विरोधी कार्य नहीं करें और लगातार ये छह महीने कर लेना जो मैं कह रहा हूं। हर रोज नहाते समय जल में थोड़ा सा दही डालकर स्नान करिए। हर रोज भोजन से पूर्व गाय की एक रोटी, आप भोजन करें उससे पहले गाय को रोटी स्वयं अपने हाथ से खिलाएं, तब भोजन करें। और हर रोज श्रद्धानुसार सतनाजा आप पक्षियों को डाल के देखिए और छह महीना इस रूटीन को नियमित श्रद्धा से कर लेना, सारे कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं नुस्खों। बहुत से मित्रों ने कहा सब आंखों की रोशनी के लिए क्या करें, बहुत अच्छे डॉक्टर से सलाह लें, त्रिफला का प्रयोग करें। रात्रि में सोते सोने से पहले गुनगुने पानी से त्रिफला जरूर सेवन करें। आंखों की अच्छी रोशनी के लिए सौंफ का पानी भी बेहद फायदेमंद होता है। सौंफ में विटामिन ए पाया जाता है, आंखों के लिए बड़ा ही फायदेमंद रहता है। यदि आप ये काम करेंगे तो आपकी आंखें अच्छी रहेगी, आपकी रोशनी भी अच्छी रहेगी। नमो नारायण। पुनः निवेदन, कोई भूल हो गई तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनि भगवान के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों।
मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।